Hello traders and welcome to the studio members. Havells को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। लास्ट टू वीक से हम इसको लगातार ट्रेड कर रहे हैं। Last to last trading session में हमने इसको दो बार ट्रेड किया था, लास्ट सेशन में एक बार ट्रेड किया था और अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में सभी लोगों के साथ ये स्टॉक हमने शेयर किया था और सभी लोगों ने इसको ट्रेड भी किया था और ठीक ठाक प्रॉफिट इसके अंदर से बनाया था। हमारी जो अपनी ऑब्जर्वेशन है, हैवेल्स ने लास्ट वीक में सेल्स साइड के काफ़ी अच्छे ट्रेड्स दिए थे और ये लगातार नीचे की तरफ गिर रहा था, बट नीचे की तरफ गिरते हुए पर प्राइस ने अब जा कर के कहीं ना कहीं एक सपोर्ट लिया है। आपको आज दिख रहा होगा हैवेल्स किसी एक सपोर्ट एरिया से काफ़ी देर तक रिजेक्ट होता रहा है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, ये पॉइंट अगेन देखिए प्राइस इसी लेवल पर आया और यहीं से अपसाइड का मूव दिखा रहा है। यहाँ से ये लगातार ऊपर की दिशा में जाने की कोशिश कर रहा था। हमारी जो बाइंग के एरियाज हैं वो 1177.60 का एरिया है, करीब करीब इस वाली जगह पर हमने इसके अंदर अपनी बाइंग की पोजीशन बनाई हुई है। और अभी का जो हमारा इसके अंदर का प्रॉफिट है करीब करीब, अ, position book two, two thousand one hundred eighty nine, two thousand one hundred eighty nine point six zero के अराउंड का हमारा प्रॉफिट इसके अंदर का लगभग लगभग चल रहा है। अभी कोई बहुत बड़ा मूवमेंट हैवेल्स के अंदर हमें देखने को नहीं मिला है। हाँ, उम्मीद ये है कि प्राइस हमें अप साइड का मूव यहाँ से डेढ़ से दो परसेंट का दिखा सकता है और अगर ऐसा होगा तो एक ठीक ठाक प्रॉफिट हम इंट्राडे के सेशन के अकॉर्डिंग ले करके घर जा सकते हैं। आज कुछ चीज़ें हम आपको समझाएंगे जो कि रिलेटेड होंगी अपनी एक इंडिकेटर से, जो कि है वॉल्यूम प्रोफाइल का इंडिकेटर। वॉल्यूम प्रोफाइल का इंडिकेटर ज़्यादातर सभी ब्रोकर्स के अंदर आपको मिल जाएगा और सभी में फ्री है। बट जब हम बात करते हैं ट्रेडिंग व्यू पर, तो ट्रेडिंग व्यू के अंदर वॉल्यूम प्रोफाइल पेड है, मतलब आपको इसके लिए पैसे चार्ज करने पड़ते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर हम आपको दिखाएं तो इंडिकेटर्स में आप जाओगे और यहाँ पर टाइप कर दो सीधे वॉल्यूम प्रोफाइल। यहाँ पर देखिए कई सारी वॉल्यूम्स, वॉल्यूम प्रोफाइल हैं। सेशन वॉल्यूम प्रोफाइल है, session volume profile H T, periodic volume profile, fixed range volume profile, auto anchored, visible range, ये सब अपने किसी काम के नहीं है। हाँ, फिक्स्ड रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल ऐसी है कि जिसका यूज़ हम अपने intraday trading सेशन के लिए स्टॉक सिलेक्शन में सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस निकालने के लिए करते हैं। अभी के लिए इसको हम ऑफ करते हैं और अब देखेंगे कि किस तरह से फिक्स्ड रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल का यूज़ हम लोग फ्री में कर पाएंगे। आपको यहाँ पर साइड में देखिए दिख रहा होगा long position, short positions, forecast, ये सब है ना। सबसे लास्ट में आप चले आइए और फिक्स्ड रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल यहाँ से निकाल लीजिए। यहाँ से फिक्स्ड रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल सबके सामने ये बहुत से लोगों को हो सकता है कि मालूम हो और कई लोगों को मालूम नहीं भी होता है। अगर हम गलत नहीं हैं तो आप ही लोगों में से कई लोगों को नहीं मालूम होगा कि वॉल्यूम प्रोफाइल हम लोग फ्री में यूज़ कर सकते हैं। हाँ, ब्रोकर्स में अगर आप चले जाओगे जैसे एस्प्रेसो वगैरह हो गए तो इसमें अभी इतना तो हमने यूज़ किया नहीं, बट अगर हम देखें तो अगर हमें वॉल्यूम प्रोफाइल निकालनी हो इंडिकेटर्स में, इवन यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर तो देखिए नहीं है, एंड इंडिकेटर्स में चले जाएंगे रेंज, यहाँ पर देखिए वॉल्यूम प्रोफाइल आ गई अपनी। अभी हम लोग कहाँ पर पहुँचे हैं कि जो ब्रोकर्स होते हैं वो किस तरह से हमें वॉल्यूम प्रोफाइल फ्री में दे देंगे, आप उसका यूज़ कर सकते हो और बहुत इफेक्टिव तरीका होता है ये यूज़ करने का। अब हम इसके ऊपर इतना फ्रेंडली नहीं तो चार्ट्स का हम जितना भी यूज़ करते हैं वो ट्रेडिंग व्यू के ऊपर यूज़ करते हैं। अब इस पर अगर हमें इसमें प्रॉफिट्स तो इंक्रीज हुए होंगे ना अपने, पोजिशंस 2800 के अराउंड है, ठीक। अब चलते सीधे चार्ट्स के ऊपर। अब हमें ट्रेडिंग व्यू पर इसका यूज़ करना है फ्री में, तो अभी हमने जैसा आपको बताया कि सिंपली हम लोग चले जाएंगे, सभी मार्किंग्स को कर देते हैं डिलीट, इसको भी कर देते हैं डिलीट। आज का जो सपोर्ट एरिया हमने निकाला ये किस तरह से निकाला, कैसे हमने एंट्री और किस तरह से अपना स्टॉप लॉस रखने की कोशिश की है, एक एक चीज़ अभी देखेंगे, एक एक चीज़ अभी देखेंगे। प्लस वॉल्यूम प्रोफाइल का यूज़ हम कैसे इंट्राडे सेशन में कर सकते हैं इसको समझने की कोशिश करेंगे। सो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कर दीजिएगा एंड अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ ड्राइंग हमने की है। अप साइड की तरफ हमने जितने भी बॉक्सेस बनाए हैं ये है हमारी वॉल्यूम्स, रेगुलर वॉल्यूम्स। और यहाँ पर आप देख रहे हो जो वर्टिकली बनी है हमारी, ये है वॉल्यूम प्रोफाइल्स। अब इन वॉल्यूम प्रोफाइल्स का यूज़ क्या होता है, जैसे कि डाउन साइड की जो वॉल्यूम्स हैं ये हमें शो करती हैं कि किस टाइम पर कितनी वॉल्यूम्स आई हैं। कि अगर हम लोग ये देखना चाहें कि किस प्राइस पर कितनी वॉल्यूम्स आई हैं, उसके लिए ज़रूरत पड़ती है हमको वॉल्यूम प्रोफाइल्स की। सबसे बड़ी जो हेल्प हमको इससे मिल जाती है, इससे ये पता चल जाता है कि ग्यारह सौ छप्पन रुपये पर इतनी वॉल्यूम आई है, या फिर पूरे दिन की रेंजेस को अगर हम मार्क कर ले तो मालूम पड़ जाएगा हमको कि पूरे दिन में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम किस प्राइस पर ट्रेड हुई है। तो सबसे बड़ी जो रोज़ होगी वो ऑटोमेटेड होती है, ये इनबिल्ट रेंज होगी, आपको रेड कलर की एक लाइन सभी में देखने को मिल जाएगी। सो यहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आई 1151 पर। हमें मालूम है कि 1151 का जो एरिया होगा ना, ये इंपॉर्टेंट एरिया बन जाता है। अब इसका यूज़ कैसे करते हैं इसके ऊपर आएंगे। देखिए काफ़ी बड़ा टॉपिक है, तो नेक्स्ट इम्पॉसिबल है कि एक वीडियो में हम इसको आप लोगों के साथ क्लियर करते हैं। और जब सेम टॉपिक्स क्लास पर समझा जाते हैं तो एक सफिशिएंट टाइम हमें मिल जाता है सारी चीज़ों को क्लियर करने का, तो वहाँ पर और भी अच्छी तरह से अंडरस्टैंडिंग बन पाती है। तो अभी के लिए काम करते हैं, रेगुलर वॉल्यूम्स जितनी हम इनको डिलीट कर देते हैं। अब अभी जैसा हमने आपको बताया कि वॉल्यूम प्रोफाइल के थ्रू किस प्राइस पर सबसे ज़्यादा क्वांटिटीज ट्रेड हुई ये पता चल जाता है। अब आपको मालूम है कि ग्यारह सौ पचास रुपये का ये जो लेवल है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्वांटिटीज ट्रेड हुई हैं। मतलब कि ट्रेडर्स ने या फिर इन्वेस्टर्स ने जो सबसे ज़्यादा इसके अंदर ऑर्डर्स लगाए हैं वो ग्यारह सौ पचास पर लगाए हैं। आप ये समझ सकते हो कि ग्यारह सौ पचास पर अगर सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स लगे हैं तो कहीं ना कहीं यही हमारा एक सपोर्ट एरिया बन सकता है नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए। देखिए एक्सपेक्टेशन होती है कि यहाँ पर प्राइस का जो सपोर्ट एरिया ये बनेगा, लेकिन मालूम तो है कि ग्यारह सौ पचास पर सबसे ज़्यादा क्वांटिटीज़ लगी हैं। अब ऐसा भी हो सकता है कई बार, ये एक्सपीरियंस की चीज़ें हैं, ऐसा भी हो सकता है कई बार कि सेम लेवल पर आपको प्राइस एक्शन दिखाई ही ना पड़े, नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में प्राइस यहाँ पर उस तरह के मूवमेंट ही ना दिखाए कि आप उसको ट्रेड कर पाओ। मतलब कि प्राइस आपका सीधे सीधे नीचे की साइड में गिर जाए और फिर से ऊपर चला जाए, बड़ा मूव हो गया तो अब क्या होगा ना, ये पूरे दिन साइड में पड़ा रहेगा, फिर हम इसको ट्रेड नहीं कर सकते।
उस केस में हमें हमारे इस लेवल को कैरी फॉरवर्ड करना पड़ता है। लेवल्स को कैरी फॉरवर्ड करने की सिचुएशंस आपको कम ही देखने को मिलेंगी और ऐसे केस भी आपको कम मिलेंगे क्योंकि हैवेल्स में सेम केस आज के दिन हुआ है। अब यहाँ पर वॉल्यूम प्रोफाइल के थ्रू हमको हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल मिल गया। अब इसके अंदर हम लोगों को मर्ज करना होगा अपने हायर टाइम फ्रेम की मार्किंग्स को और लोअर टाइम फ्रेम के जितने भी प्राइस एक्शंस हैं उनको हमें अपनी इस रेंज से मिला देना होगा। देखिए वॉल्यूम प्रोफाइल का यूज़ मतलब ऐसा नहीं है कि जस्ट हमने आपको बता दिया कि इसमें सबसे ज़्यादा बड़ी जो कैंडल दिख रही है ना, आप उसको मार्क कर लो। ये भी देखना होगा कि वहाँ पर प्राइस एक्शन किस तरह के बन रहे हैं, क्योंकि एक दिन में आने वाली चीज़ नहीं है, धीरे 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 करके प्रैक्टिस से आती है। और अभी हमने जैसा बताया कि वॉल्यूम प्रोफाइल इज़ नॉट कि यहाँ पर सबसे बड़ी कैंडल मार्क कर लो बस वॉल्यूम प्रोफाइल ख़त्म। इसमें काफ़ी सारे स्ट्रक्चर्स देखने पड़ते हैं, काफ़ी सारी स्टडी हमको आगे की तरफ करनी पड़ती है, रेगुलर वॉल्यूम्स के साथ में वॉल्यूम प्रोफाइल को मर्ज करना पड़ता है। तो अभी उतना आगे तो फिलहाल हम लोग नहीं जा रहे हैं, छोटे छोटे स्टेप्स में आगे की तरफ बढ़ेंगे। आई थिंक अभी तक सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी और अब चलते सीधे हम लोग चार्ट्स के ऊपर। तो अभी के जो अपने प्रॉफिट्स वगैरह हैं कैसे क्या चल रहे होंगे, प्राइस तो नीचे की तरफ गिरा है, मतलब 2000 से भी कम का प्रॉफिट अपना चल रहा होगा। 2000 से कम का प्रॉफिट मतलब मतलब दो हज़ार एक सौ नवासी, two one eight nine point six zero का है। ठीक है, मूवमेंट बहुत स्लो हो रहे हैं, तो बहुत बड़ा मूव नहीं हो रहा है। और दूसरी चीज़ 915 की रेंज के अंदर ही प्राइस फंसा हुआ है। जब तक ये 915 की रेंज को ब्रेक नहीं करेगा ना, इसके अंदर अप साइड के मूव आप देखोगे नहीं। ब्रेक करने के बाद ही हो सकता है कि प्राइस आपको अप साइड का मूवमेंट दिखा दे। हैवेल्स के अंदर हमने तीन ट्रेड एग्जीक्यूट किए थे और तीन के तीनों ही सेल साइड की तरफ ही किए थे। बट अब क्या हो रहा है हैवेल्स के अंदर कि जो आज हमने इसके अंदर बाई साइड के ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, इसको समझते हैं। देखिए डे टाइम फ्रेम पर चलेंगे, अभी वॉल्यूम प्रोफाइल का कोई यूज़ नहीं होगा इसके अंदर। डे टाइम फ्रेम पर इसने किया क्या है, प्राइस का एक तो स्विंग है, ये ग्रीन वाली कैंडल जो आप देख रहे हो ना, ये तो स्विंग स्विंग पॉइंट है। यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया था, बट जिस दिन से ये डाउन साइड की तरफ गिरा है, इसके अंदर देखिए क्या हो रहा है ना, लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, मतलब जो लो पॉइंट्स हैं ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से। इतनी चीज़ क्लियर। अभी हायर टाइम फ्रेम पर एक सपोर्ट एरिया अगर हम लोग मार्क करना चाहें, क्योंकि सपोर्ट एरिया तो ज़रूरी है, तो यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर इस ब्लैक वाली कैंडल का हम लोग लो पॉइंट मार्क कर लें तो ये एक बहुत बड़ा सपोर्टिव एरिया बन जाएगा मेरे लिए। हायर टाइम फ्रेम पर तो हमने ये चीज़ देख ली कि ये वीक है, बट वीक के साथ साथ हम लोग देख रहे हैं कि इसके जो लोज है ना, ये अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहा है। ये वाला लो लगा, फिर ये वाला लो लगा, अगेन ये वाला लो लग गया, और यहाँ से प्राइस अपने हाइस को ब्रेक कर रहा है। अब रिजल्ट वाले दिन से मार्केट क्या कर रही थी ना, अपने लोज को ब्रेक करने की कोशिश कर रही थी। बार बार प्राइस अपना लो ब्रेक कर रहा है। यहाँ पर भी देखिए लो ब्रेक हुआ, यहाँ पर भी लो ब्रेक हुआ, और ये एक कैंडल बन गई, मतलब कि यहाँ पर प्राइस आकर के हमारा रुक गया। बट रुकने के साथ ही साथ हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस के जो लोज हैं ये अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं।
ये लो पॉइंट अप साइड की तरफ लो पॉइंट। ओके, अब आ जाते हैं सीधे हम लोग फाइव मिनट के टाइम फ्रेम्स पर और लोस को थोड़ा सा रीड करने की कोशिश करते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। लोस पर आ गए। अब देखिए आप यहाँ से लोस को मार्क कर लो, एक ये लो ब्रेक नहीं हुआ, प्राइस ऊपर की तरफ चला गया, एक लो यहाँ पर लगा, फिर से नया लो यहाँ पर लगा और प्राइस क्या कर रहा है ना, लोस को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर रहा है और हाइस को ब्रेक कर रहा है। यहाँ पर देखिए हाई ब्रेक हुआ, यहाँ पर हाई ब्रेक हुआ। हालांकि प्राइस एक रेंज में है, लेकिन अगर हम लोस को रीड करें तो लोस अप साइड की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए क्या किया मार्केट ने, लो को नीचे की तरफ ब्रेक करने की कोशिश की, बट फिर से प्राइस अप साइड की तरफ चला गया और अभी ये एक रेंज के अंदर फंसा हुआ है। अब देखिए हायर और लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस को किस तरह से हम लोग मर्ज कर रहे हैं। हायर टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं ना गिर रहा है और हायर टाइम फ्रेम पर ही हमको पता चल रहा है कि प्राइस के लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। और यहाँ पर जब आप वॉल्यूम को कंपेयर करोगे तो वॉल्यूम्स में भी आपको सेम हरकत नजर आएगी कि वॉल्यूम्स अब कम हो रही हैं, धीरे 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 करके वॉल्यूम्स कम होती चली जा रही हैं। मतलब कि प्राइस हमारा नीचे तो गिर रहा है लेकिन कहीं ना कहीं कमज़ोर है, गिरावट कमज़ोर है इसकी। अब वापस से फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अब हम लोग इसके अंदर यूज़ करेंगे वॉल्यूम प्रोफाइल का। अच्छा, वॉल्यूम प्रोफाइल को ऑब्जेक्टिवली अगर हम लोग देखते हैं हैवल्स के अंदर अगर हमें वॉल्यूम प्रोफाइल का यूज़ करना है तो हम लोग कैसे करेंगे। ठीक है, इन सभी मार्किंग्स को हम डिलीट कर देते हैं और अभी तक हमें ये मालूम है कि प्राइस में आज हम लोग एक स्ट्रॉन्ग व्यू लेकर के चल रहे हैं बाई साइड की तरफ, तभी हमने इसके अंदर बाई साइड का अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया। 1500 के अराउंड का चल रहा है प्रॉफिट। जाने दीजिए, बहुत बहुत स्लो मूवमेंट हो रहा है। देखिए एक्सपेक्टेशन थी कि प्राइस 915 को ब्रेक करके कोई अच्छा खासा मूवमेंट हमें आठ नौ हज़ार रुपये तक का दिखा देगा, लेकिन हो नहीं रहा है, प्राइस रुका हुआ है। स्टॉप लॉस भी बताएंगे कि स्टॉप लॉस हमने कहाँ रखा। ओके, अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, हमने कल कल तो मार्केट बंद थी, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को हमने हिंदुस्तान यूनिलीवर सभी लोगों को ट्रेड करवाया। हैवेल्स भी उस दिन हमारी नज़र में था कि हैवेल्स के अंदर भी हम लोग शॉर्ट सेलिंग लेकर के चलेंगे, अगर हमें मिलता है तो हैवेल्स के अंदर हम लोग शॉर्ट साइड की तरफ का ही अपना एक ट्रेड लेकर के चलेंगे। अब ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से लेकिन दूसरी चीज़ें होने लगेंगी, प्राइस की जो लोज हैं ये अप साइड की तरफ शिफ्ट हो गए। तो एक तो ये भी रीज़न था कि हमने इसको छोड़ दिया। दूसरा मेन चीज़ वॉल्यूम प्रोफाइल। आप मुहूर्त ट्रेडिंग का पूरा वॉल्यूम सेशन हम लोग अगर मार्क कर लें तो देखिए यहाँ पर एक जो रेड कैंडल निकल करके आ रही है, सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल है ये। मार्किंग करने के बाद में अब हम अगर रीड करना चाहें तो हम कैसे रीड करेंगे। आज का सेशन हम लोग नहीं देख रहे हैं, आज का सेशन जाने दीजिए। ये मेरा सपोर्टिव एरिया है, अगर हमें इस रेंज से नीचे की तरफ के शॉर्ट साइड के ट्रेड मिलते ना तो हम लोग एक अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे, बट प्राइस लोस को अप साइड की तरफ ही शिफ्ट करता हुआ चला गया और इसने फाइनली अपना हाई ब्रेक कर दिया। और मॉर्निंग के भी जिस तरह की मूवमेंट हमने बताए थे कि मॉर्निंग के मूव जैसे हुई कि प्राइस गिरा और फिर से ऊपर चला गया, तो यहीं से इसके Price action बिगड़ गए। मतलब कि लेवल तो हमारा ठीक है बट Price action ही गड़बड़ है, तो फिर हम लोग ट्रेड नहीं कर पाए।
और सेम रेंज सेम लेवल पर देखिए वॉल्यूम प्रोफाइल जिस पर हमने मार्क की है, यहाँ पर प्राइस आज सपोर्ट ले रहा है कि प्राइस शॉर्ट साइड की तरफ देगा। आज प्राइस उसी लेवल पर हमें बाइंग के सपोर्ट्स दे रहा है। ट्वेंटी फिफ्थ के बाद से प्राइस ने अपने हाइस को ब्रेक करना शुरू कर दिया। इस वजह से हमने क्या किया कि यहाँ पर अपनी एक बाइंग साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट किया। ये तो रहा वॉल्यूम प्रोफाइल के थ्रू कैसे हमने अपना लेवल निकाला। अब वॉल्यूम प्रोफाइल का तो लेवल निकाला, इसमें अगर आप गौर कर रहे होगे तो हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग को भी हमने मर्ज किया है इसके अंदर। तो इस तरह से क्या कर सकते हैं ना कि सिर्फ वॉल्यूम प्रोफाइल को नहीं, वॉल्यूम प्रोफाइल के थ्रू हमें एक रेंज तो मिल जाती है जो कि एक ऑटोमेटेड रेंज होगी, बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल होगा। हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग करनी है, लोअर टाइम फ्रेम के Price action को उसके साथ मर्ज कर देना है। और अगर हम लोग सही हैं तो हैवेल्स के अंदर आज अप साइड का मूव मार्केट क्लोज होते होते हमें थोड़ा बहुत दिखा जरूर देगा। अब एक काम करते हैं, हम आपको दिखाते हैं कि हमने स्टॉप लॉस अपना कहाँ पर रख रखा है। पोजिशन बुक, ऑर्डर बुक में जाएंगे। ऑर्डर बुक में देखिए जो स्टॉप लॉस है हमारा one one seven two point six zero का है। Copy in position book two thousand three hundred, ठीक है। एंड यहाँ पर आते हैं one one seven two point six zero, ये मेरा स्टॉप लॉस का एरिया है, पाँच रुपये के लगभग का स्टॉप लॉस है। एंड सपोर्टिव एरियाज ये हैं। ट्रेड हालांकि अगर हम लोग देखें तो ट्रेड यहाँ कहीं हमने किया है। अब ये रेंज हमने क्यों मार्क की और स्टॉप लॉस यहाँ पर क्यों लगाया? जब आप वॉल्यूम प्रोफाइल्स को देखोगे, ये तो एक दिन पहले की मुहूर्त ट्रेडिंग की मार्किंग्स हैं, इनको रिमूव कर देते हैं। एंड अब हम लोग मार्क करेंगे वही फर्स्ट कैंडल से लेकर के ये वाली कैंडल। यहाँ पर आप देखोगे कि जो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम निकल के आई है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में वो यहाँ पर है, ये वाला एरिया। ये एक काफ़ी अच्छा, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है। अगर प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरता है तो इस रेंज के नीचे जाने में इसको थोड़ी सी मुश्किल होगी कि इसके नीचे अगर प्राइस जाता है तो मतलब कहीं ना कहीं उसके अंदर सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन इतना भी आसान नहीं, क्योंकि प्रीवियस डेज से हम लोग देखते आ रहे हैं कि प्राइस जो अपने लोज है ना उसको प्रोटेक्ट करता हुआ चल रहा है। और यहीं पर देखिए प्राइस ने प्रीवियस डेज के अपने सपोर्ट बनाए हैं। यहाँ पर देखिए एक सपोर्ट, दूसरा सपोर्ट, तीसरा सपोर्ट, और प्राइस यहाँ से अपसाइड की तरफ है ना, नीचे की तरफ गिरा है और यहीं कहीं आकर के क्लोज हो गया। मतलब कि ये पूरा का पूरा हमारा एक सपोर्ट जोन बन गया। अब जो हमने अपने स्टॉप लॉसेस यहाँ पर कोशिश की लगाने की कि इस रेंज के नीचे हम अपना स्टॉप लॉस लगा दें वन वन सेवन टू, तो इसीलिए हमने देखा कि वन वन सेवन टू को बफर देकर के अगर हम स्टॉप लॉस लगाते हैं यहाँ पर, तो ये हमारे लिए एक सेफ जोन बना रहेगा स्टॉप लॉस लगाने का। और अब यहाँ से अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना तो फिर ये मेरा स्टॉप लॉस नहीं लेगा और यहाँ से अप साइड का मूव हमें एक अच्छा खासा मूव देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल इस तरह से आज का हमने अपना स्टॉप लॉस और आज का एक इंपॉर्टेंट एरिया निकाल लिया ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। और टारगेट जो हम मान करके चल रहे हैं यहाँ पर, ये कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं। देखिए अगर प्राइस ने हमारी इस रेंज को ब्रेक कर दिया ना अप साइड की तरफ, तो आप देखोगे कि ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो से लेकर के zero point seven zero percent का मूव बहुत आराम से आपको देखने को मिलेगा ऊपर की तरफ। लेकिन फर्स्ट टारगेट ग्यारह सौ नब्बे रुपये का हम लोग रखेंगे। हालांकि कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं, क्योंकि जिस हिसाब से हमारा स्टॉप लॉस है ना, तो आर आर तो हमारा शायद वन इस टू टू का ही बैठ रहा होगा, प्रॉफिट भी होगा और हो सकता है कि सेम स्टॉक के अंदर हम लोग ब्रेक इवन पर निकले या फिर हमारा लॉस हो जाए। ये ज़रूरी नहीं है। हम लोगों ने प्राइस को कैसे रीड किया है, हमारी एनालिसिस क्या है और क्या अभी हमने आपको वॉल्यूम प्रोफाइल के बारे में बताया। अब यहीं पर एक एग्जांपल हम लोग और ले लेते हैं, जैसे कि ये अपना अंबुजा सीमेंट का चार्ट है। अंबुजा सीमेंट पर हम लोग क्या करेंगे ना कि प्रीवियस डे की रेंज को सिर्फ मार्क करेंगे, सिर्फ प्रीवियस डे की रेंज को, एंड नाइन फिफ्टीन और लास्ट की कैंडल। अब यहाँ पर देखिए कि ये वाला अपना पॉइंट जहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम गिरी है, कितने पर आई है, पाँच सौ चौदह रुपये पचास पैसे। मतलब यहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम ट्रेड हुई थी लास्ट सेशन में। अब इसको आप मार्क कर लो। मार्किंग के बाद में देखिए कि प्राइस ने जो आज सपोर्ट लिया है वो किस रेंज से लिया है ना, कि कल के सपोर्टिव एरियाज ये थे हमारे, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम ट्रेड हुई थी और नेक्स्ट सेशन में प्राइस यहीं से सारा माल उठाया गया है और फिर से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ। तो इससे हमें एक अंदाज़ा मिल जाता है कि प्राइस में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में कहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम ट्रेड हुई है। जैसे कि जो स्टॉक हम ट्रेड कर रहे हैं तो उसके अंदर हमने प्रीवियस डे की वॉल्यूम प्रोफाइल का यूज़ स्टॉप लॉस लगाने के लिए किया और प्रीवियस टू प्रीवियस डे की वॉल्यूम प्रोफाइल का यूज़ अपने जो सपोर्ट एरियाज होते हैं उनको फाइंड आउट करने के लिए किया और वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया। अब यहाँ पर जैसे आप देखोगे अंबुजा सीमेंट ही है, तो अंबुजा सीमेंट में हम लोग क्या करेंगे, प्रीवियस टू प्रीवियस डे, लेकिन प्रीवियस टू प्रीवियस डे के पीछे नहीं जाना है। मैक्सिमम हम लोग दो दिन की वॉल्यूम प्रोफाइल ही लगाएंगे, या तो प्रीवियस डे या तो प्रीवियस टू प्रीवियस डे। जहां पर आपको लग रहा है कि नहीं ये वाला लेवल सही है हमारा, तो हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। बाकी उसके आगे तो रीडिंग्स वगैरह होती हैं कि किस तरह से आप प्राइस को रीड करते हो। सो हाइज एंड ये हमने मार्क कर लिया लो पॉइंट। तो यहाँ पर देखिए कहाँ ये एरिया मिल गया आपको, देखिए दिख जाएगा, ये देखने से लगेगा कि क्या इम्पैक्ट प्राइस का उस रेंज के ऊपर पड़ा है। प्राइस ने डाउन साइड का मूव दिखाया, एक रेजिस्टेंस, प्राइस हमारा नीचे, मतलब इसी रेंज से प्राइस आपका गिरा है। और फिर देखिए अप साइड की तरफ, और लास्ट ट्रेडिंग सेशन की वॉल्यूम्स यहाँ पर हैं, तो नीचे की तरफ प्राइस आया और यहाँ से ये अप साइड की तरफ। जनरली हम भी जो यूज़ करते हैं वॉल्यूम प्रोफाइल का वो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का ही करते हैं, बट हैवेल्स को हम लगातार वॉच कर रहे हैं और ग्यारह सौ सतहत्तर रुपये का ये जो लेवल है ना, हम देख रहे हैं कि ये इंपॉर्टेंट है। प्राइस ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमारे इस लेवल का सारा का सारा काम बिगाड़ दिया था। अगर आज हमें उसी रेंज पर प्राइस मिल जाता है ना, एंट्री की कंफर्मेशंस इस रेंज पर मिलती तो हम लोग काम कर सकते हैं। और लास्ट ट्रेडिंग सेशन की जो वॉल्यूम प्रोफाइल है उसके नीचे हम अपना स्टॉप लॉस रख देंगे, तो इससे क्या होगा ना कि हमें स्टॉप लॉस भी एक सही मिल जाएगा, एक एंट्री का एरिया भी मिल जाएगा और टारगेट तो हमने आपको बताई है। तो इस तरह से ना काम आसान हो जाएगा, आपका काम ईजी हो जाएगा।
लेकिन पूरी तरह से इसके ऊपर डिपेंड नहीं हो जाना है ब्लाइंड होकर के, अपनी रीडिंग्स को कंटिन्यू रखना है इसी तरह से। थैंक्स। अगर हम इसके अंदर प्रॉफिट बुक करते हैं या फिर कोई एक्टिविटी करते हो तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। ट्रेडर्स, I think stock selection में आज कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो गई। हमारी एनालिसिस के अकॉर्डिंग प्राइस को आज एक अपसाइड का मूव दिखाना चाहिए था, बिकॉज कल प्राइस एक कंसोलिडेशन के फेज़ में रुका हुआ था। एंड लीजिए अभी तो बिल्कुल ही एंट्री पॉइंट पर आ गया ये, क्या ही प्रॉफिट होगा, चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये के प्रॉफिट पर हम लोग बने हुए हैं, अभी तक निकले नहीं हैं। बट एट द एंड अक्सर जो हम बात बोलते हैं कि जो अपना स्टॉप लॉस है वो सेफ रहा, प्रॉफिट चलिए आज नहीं तो वो कल हो जाएगा। ओवरऑल जिस तरह से हमारी एनालिसिस थी आज की, मार्केट ने कहीं ना कहीं उसको रिस्पेक्ट किया। हाँ, ये बात अलग है कि कोई बहुत बड़ा मूव हम लोगों को नहीं मिल पाया। वहीं दूसरी तरफ आपको याद होगा कि एक जो दूसरा एग्जांपल हमने आपको दिया था वो अंबुजा सीमेंट का था। एंड अंबुजा सीमेंट को अगर हम लोग वॉल्यूम प्रोफाइल के अकॉर्डिंग मार्क करते हैं तो जो कल के हमारे लेवल्स हैं वो five one four point five zero के निकल के आएंगे। अगर आपको याद नहीं है तो फर्स्ट कैंडल और ये लास्ट कैंडल, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट रेंज निकल के आई थी, इसको हम लोगों ने मार्क किया था मॉर्निंग में। और यहाँ से देखिए प्राइस ने करीब करीब ढाई परसेंट का मूव हम लोगों को दिखाया, लो से लेकर के अपसाइड देखिए साढ़े तीन परसेंट का मूव है। तो <laughs> कोई बात नहीं, चलता है ऐसा। सो, काफ़ी बार ऐसा हो चुका है कि साइडवे मूव में भी हम लोग फंस जाते हैं। बट जब यहाँ पर आप निफ्टी को देखोगे तो निफ्टी ने हालांकि मूवमेंट दिखाया है हम लोगों को, हाई से लेकर के लो तक ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट तक ही चला है, तो ठीक ठाक मूवमेंट है ये एक। बट जिस स्टॉक को हम ट्रेड करें तो उसके अंदर कोई बहुत अच्छा मूव हमें देखने को नहीं मिला है। एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रही है बट इसका कुछ मतलब हमें नहीं लग रहा, बिकॉज जो स्ट्रक्चर मॉर्निंग से हमें हेवल्स ने दिखाया है, अगर हम 915 के हाइस को मार्क कर लेंगे तो प्राइस अभी तक उसी रेंज के अंदर रुका हुआ है। 915 के लो और हाई के अंदर ये प्राइस रुका हुआ है, साइड वे मूव ही है एक तरह से। सो एक्सपेक्टेशन है नहीं हमको कि अभी ये ब्रेकआउट वगैरह कुछ कर पाएगा, कर देता है तो अच्छी बात है, बट एक्सपेक्टेशन है ये प्राइस देखिए इसी रेंज के अंदर ही घूमता रहेगा आपका। बट कोई बात नहीं, जितना मार्केट देगी चुपचाप उतना लेकर के बाहर, कोई बहुत बड़ा रिग्रेट नहीं कि अरे हमने हेवल्स को क्यों सेलेक्ट कर लिया, हमने अंबुजा सीमेंट को ट्रेड करने दिया, जाने दीजिए ना। आज अंबुजा सीमेंट जिसने ट्रेड किया उसका दिन होगा, <laughs> हमारा दिन था साइड में फंसने का, तो हम लोग साइड में रह गए, कोई बात नहीं। एंड थोड़ा सा वेट कर लेते हैं एक दो कैंडल्स का, उसके बाद यहाँ से बाहर निकलते हैं। देखिए एक जो सेटिस्फेक्शन मिलता है ना कि जो एनालिसिस आप कर रहे हो उस एनालिसिस के अकॉर्डिंग आपके प्राइस मूव कर रहे हैं। अब हमने अगर कोई सपोर्ट लेवल निकाल लिया है तो इस सपोर्ट को निकालने में हमने डे टाइम फ्रेम को रीड किया, हमने लोअर टाइम फ्रेम को रीड किया। देखिए एनालिसिस आप क्या कर रहे हो वो मायने रखता है, अदरवाइज ये प्रॉफिट या लॉस ये आता जाता रहेगा, मतलब प्रॉफिट भी होगा लॉस भी होगा, आप साइड में भी फंस जाओगे, लेकिन जो रीडिंग रहेगी ना वो आपकी कंटिन्यू रहती है। आप प्राइस को आज भी रीड करोगे, आप प्राइस को उस दिन भी रीड करोगे जिस दिन आप लॉस करोगे, या आप प्राइस को उस दिन भी रीड करोगे जिस दिन प्राइस आपका साइडवे हो जाएगा।
ट्रेंड पकड़ेगा, बड़ा प्रॉफिट होगा, उस दिन भी रीडिंग करोगे। मतलब रीडिंग का स्तर आपका बराबर रहना चाहिए। प्रॉफिट्स कम ज़्यादा, लॉस होना नहीं होना, ये सब लगा रहेगा। आपकी रीडिंग पर आपके प्रॉफिट और लॉस का कोई असर नहीं पड़ना चाहिए। अब हैवेल्स के लेवल्स निकालने के लिए हमने क्या किया, हायर टाइम फ्रेम पर रीडिंग की, लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग की, वॉल्यूम प्रोफाइल को हम पिछले दो दिन से देख रहे हैं। जैसा भी हमने बताया कि मुहूर्त ट्रेडिंग के लेवल्स हैं जहां से हमने इसके अंदर अपनी एंट्री बनाई है। प्रॉफिट्स 5700, अब ये नीचे ना गिर जाए, यहाँ से सबसे पहले अपना स्टॉप लॉस कैंसिल करेंगे, cancel stop loss and positions चल रही हैं, तो प्राइस ले लेते हैं one one eight six point four zero, one one eight six point four zero, ठीक है। Square of N S C one one eight six point three five हो गया, थ्री फाइव हो गया, फोर ज़ीरो, फोर ज़ीरो। ऑर्डर लग चुका है, order has been successfully placed. One one eight six point four zero, just दस पैसे का फ़र्क है, दस पैसे और प्राइस को जाना चाहिए ऊपर। ओके, सारी क्वान्टिटीज निकल चुकी हैं अपनी एंड प्राइस तो काफ़ी ऊपर जा चुका है, ठीक है। Five thousand six hundred, five thousand six hundred and sixty seven rupees का प्रॉफिट हमने इसके अंदर अपना बुक किया है। एंड ऑर्डर बुक में चलते हैं एक बार, six forty four quantities one one eight four point four zero पर निकल चुकी है हमारी। सो, आज का ट्रेड हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। आई होप कि आज के सेशन से ज़रूर कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। आने वाले सेशंस में हम कोशिश करेंगे कि वॉल्यूम प्रोफाइल के थ्रू स्टॉक सिलेक्शन किस तरह से कर सकते हैं, ये आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। एक एक्यूरेट सपोर्ट और रेजिस्टेंस अगर हमें ड्रॉ करना है लोअर टाइम फ्रेम पर, तो वॉल्यूम प्रोफाइल उसमें किस तरह से हमारी मदद कर सकता है, इसको देखेंगे। एंड इसके अलावा भी जैसा हमने आपको बताया कि कई सारे शेप्स में वॉल्यूम प्रोफाइल को डिवाइड किया जाता है, एल शेप, पी शेप। अब एल शेप और पी शेप में भी long L shape, short L shape या फिर long P shape, short P shape, ये सारी चीज़ें होती हैं, ये भी क्लियर करेंगे। मतलब बहुत सारा टॉपिक है। एक वॉल्यूम प्रोफाइल का मतलब यही नहीं कि आपने सबसे बड़ी विक जिसकी बन रही है आपने उसको मार्क कर लिया, इसके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। सो आई होप कि आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thanks and we will meet again.